आज वाली सब्जी अगर आपने एक बार खा लेना तो ट्रस्ट में आपकी ये फेवरेट हो जाएगी इसको बनाने का तरीका एकदम ही अलग है और खाने में इतनी चटपटी मसालेदार लगते हैं कि ये आपकी फेवरेट सब्जी बन जाने वाली है तो चलिए देख लेते ह दरदरा क्रश हो जाए तब आप इसमें डाल दीजिए दो बड़े चम्मच बारिक कटा हुआ हरा धनिया हरे धनिया को अच्छा से वाश करके आपको लेना है इसको भी आपको कूट लेना है और ये मसाला हमारा बनके तयार हो चुका है ये देख सकते हो कुछ इस तरीके का मसाला हमारा दिखेगा अब चलिए बनाते हैं सबजी की तरफ तो यहां पर हमने एक चम्मच देल गरम के उसमें पिल्कुल थोड़ा सा हिंग डाल दिया पिल्कुल थोड़ा सा जीरा जैसे जीरा क्रेकल अनस्टार्ट वास में ये 200 ग्राम गवार फली डाल दी है जिसको अ कर दिया साइड में अब यहां पर ग्रेवी की तरफ चलते हैं तो दो बड़े चम्मच तेल में हमने एक प्याज लिया है प्याज को हम भूल लेंगे दो मिनिट के लिए हाई फ्लेम पे जब प्याज हलका सा कलर चेंज होना स्टार्ट हो जाए ना बस उस ताइम जो मसाला ह दाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मनिट पकाएंगे या जब तक जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मसाली को हमें पका लेना है ओल रिलीज होने तक मसाला जलना नीच चाहिए इसलिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया जब मसाला बिल्कुल अच्छे से भून जाए ना तब आपको इस ग्रेवी को बाइंटिंग देने के लिए इसमें एक चमच बेसन डालना है जादा बेसन यहाँ पे नहीं एड करना है और एक मिनट के लिए बेसन को भी हम इस मसाले के साथ भून लेंगे फिर इसमें चार चमच जाएगा रोस्टेट पीनट का पाउडर तो पीनट को हमने ड्राय रोस करके उसका छिलके जितने हट रहे थे उतना हटा लिए और मिक्सर जार में पीस की इसको स्टोर करके फ्रिज में रखते हूं मैं और जब भी सबजे में चाही होता है तब डाल देती हूं मसाला जब अच्छे सब भून गया तब इसमें हमने वन फोर्ट कप एकदम थिक दही लिया है दही को लगातार चलाते वे मिक्स कर लेना जब तक कि इसमें बोईल नी आ जाता फिर इसमें मसाले जाएंगे तो एक चमच कश्मी मसाले को अच्छे से मिक्स कर देना जब तक की मसाला तेल ना छोड़ दे और गवार फली पी यहां पर हमारे बिल्कुल अच्छे से बुझ चुका है मसाले कच्छे में कभी आप सबजी एड मत करिे वरना आपकी सबजी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी जब मसाला इ इतनी ग्रेवी चाहिए अगर जादा ग्रेवी चाहिए तो जादा पानी डाले मैं आधा का पानी ही डाला है और नियुक्स कर दिया अब इसे हम 3-4 मिनट पकाएंगे या जब तक जब तक की पूरा ग्रेवी जो है वो तेल नहीं चूड़ते जब इस तरीके के आपको दिखन के बिल्कुल तयार हो जिकिए ये सबजी रोटी पराथे तंदूरी रोटी इवन चावल के साथ भी बहुत अच्छी लगती एक बार आप ट्राइस जरूर करना और फिर मुझे बताना आपको आज की रेसिपी कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना चै आपको की राप और नहीं ऐस भी रýघर करना पना चावल आपको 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 आपको